हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे medicine के बारे में बात करने वाले हैं जो एलर्जी में बहुत ज़्यादा यूज होती है। ये एक ओटीसी medicine है, it means over the counter. ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। तो हम जानेंगे इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसके सेफ डोजेज क्या होती है। आइए अब जानते हैं Cetirizine Tablet के बारे में, जो एक एंटीहिस्टामिन medicine है। इसे हम एलर्जी को कम करने के लिए यूज करते हैं और आपको ये अलग अलग ब्रांड नेम से मिल जाती है, जैसे सेट्रिजिन, सेटसिप, एलरसेट, जैरटेक और एनसिड। ये सब सिट्रिजिन का कॉमन ब्रांड नेम है जो कि आसानी से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। अब हम जानेंगे सिट्रिजिन किन किन कंडीशन में यूज कर सकते हैं। इसमें पहला है एलर्जिक राइटिस सिम्टम्स। इसमें हमारे नाक एवं आँख से पानी आ सकता है और वहाँ पर खुजली भी होती है और साथ में छींकी भी आ सकती है, तो ऐसे कंडीशन में हम इसे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यूज है अर्टिकेरिया या हाइव्स। इसमें हमें कुछ खाने से या किसी भी रीजन से हमें एलर्जी हो जाती है, जिससे हमारे त्वचा पर खुजली हो जाती है। ऐसे कंडीशन में भी इसे हम यूज कर सकते हैं। इसके बाद है इंसेक्ट बाइट। यदि हमें कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है और हमें किसी प्रकार का एलर्जी हो जाता है तो एलर्जी को दूर करने के लिए भी इसे यूज किया जाता है। अब नेक्स्ट यूज है सीजनल एलर्जी। कई बार मौसम चेंज हो जाने से हमें जुकाम हो जाती है या फिर हमें छींकी आने लगती है, तो ऐसे कंडीशन में भी इसे यूज किया जाता है। ये सब के अलावा बहुत सारी एलर्जी में हम सिट्रिजिन का यूज कर सकते हैं। अब हम सिट्रिजिन का डोजेज के बारे में जानेंगे। यहाँ पर हम इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, एक बच्चा में और दूसरे बड़े में। यहाँ पर बच्चों में दो कैटेगरी आ जाते हैं, जो इसमें पहले आ जाते हैं छः महीने से पाँच साल तक के बच्चा। इसमें हम बच्चों को ढाई एम जी पर डे देते हैं, मतलब एक दिन में ढाई एम जी। बच्चों में दूसरा कैटेगरी आता है पाँच साल से ग्यारह साल के बीच वाले, इसमें बच्चों को फाइव एम जी पर डे देते हैं। और जो तीसरा कैटेगरी होता है वो बड़ों का आता है, जो ग्यारह साल से बड़े होते हैं, उनको हम दस एम जी पर डे देते हैं। और बाकी पेशेंट्स को कंडीशन के अनुसार डोज डिसाइड करते हैं। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसके चार मेन कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। इसमें पहला आ जाता है ड्रोसीनेस। सिट्रिजिन को लेने से हमें हल्की हल्की नींद जैसा होने लगता है, इसलिए इसे हमें रात को सोने से पहले लेनी चाहिए। इस medicine को लेने के बाद कोई हैवी मशीनरी काम नहीं करनी चाहिए और ड्राइविंग भी नहीं करनी चाहिए। इसका दूसरा साइड इफ़ेक्ट है ड्राई माउथ। इसको लेने से हमारा मुंह सूखने लगता है। इसका तीसरा साइड इफ़ेक्ट है हेडेक। इसे लेने से हमारे सर में दर्द जैसा फील होने लगता है। इसका चौथा साइड इफ़ेक्ट है कॉन्स्टिपेशन। इस medicine को लेने से हमें कब्ज भी हो सकता है, इसलिए हमें इसे ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए। साथ में हमें इसका कंट्राइंडिकेशन भी जान लेनी चाहिए कि इस दवा को किन लोगों को नहीं लेनी चाहिए। Child less than six month, जो बच्चा छः महीने से कम का होता है हमें उसे इस दवा को नहीं देनी चाहिए। दूसरा, ब्रेस्ट फीडिंग वोमेन, ऐसी महिला जो बच्चा को दूध पिलाती हो उसे इस medicine को नहीं लेनी चाहिए। और तीसरा, allergy to antihistamine medicine, ऐसे व्यक्ति जिन्हें एंटीहिस्टामिन से एलर्जी रहती है उसे भी इस medicine को यूज नहीं करनी चाहिए।